हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल तो देखते हैं आज न्यूजपेपर में ऐसी क्या खास वेल्यूबल इंफोमिशन है जो आपको हेल्प करेगी आपके प्रिलिम्स 2020 में तो नियू इंडियन एक्प्रेस ने कवर किया है कि रोहिनी कमिशन का जो टैन्यूर था उसको एक्स्टेंड कर दिया गौर्मेंट ने तो आपको यह पता होना चाहिए कि रोहिनी कमिशन किस चीज़ के लिए बनाया गया था अब अगर हम पास्ट यूपीएसी ट्रेंट कुछा था अब रोहिनी कमिशन किससे रिलेटेड़ है इससे इस टाइप का कॉश्शन कुछ बन सकता है रोहिनी कमिशन इस रिलेटेड डू तो यह जो है डी इसका करेक्ट अंसर है क्यांकि यह जो सब केटेगराइजेशन हुआ था अभी ओमेसी क्लासिज के इंदर उससे related ये commission government ने form किया था, उसको कैसे align करना है, क्या changes लेकि आने हैं तो अभी ये study कर रहा है तो इसका जो tenure है वो six months के लिए extend कर दिया गया था, इसलिए ये news में आया है FPI regulations 2.0 Savvy ने नए regulations issue किये है, FPI को ध्यान में रखते हुए, तो ये portfolio investors जो होते हैं इनके उपर, UPSC last year 2019 prelims में question पूछ चुका है और अब Savvy की नई guidelines आई है किस committee की recommendations पे ये guidance लेकि आया है, Savvy तो आपको ये सारी चीज़े ध्यान रखनी होगी और basically इसके अंदर sub-categorization मनाई गई है, जो countries FATF के member हैं उनको अलग रखा गया है, उनके लिए अलग provisions होंगे और जो FATF की membership के बाहर है, उनके लिए अलग provisions होंगे तो इससे ये कहा जा रहा है कि ease of doing business इंडिया के अंदर और बढ़ेगा और investment लाना असान हो जाएगा, अब इसके अंदर जो है, identify किया गया कुछ high risk jurisdiction जो होती है जहां से जिन countries से directly capital inflow को monitor किया जाएगा जैसे कि Mauritius Mauritius high risk jurisdiction में डाला गया है और Mauritius से जो इंडिया के अंदर investment आ रहा है उसको जो है tightly monitor किया जाएगा तो ये ने, जो है, SEBI guidelines लिखे आया है अब इसके अंदर कुछ और changes है जैसे कि अब तीन categories में जो है countries को align किया जाएगा category 1, 2, 3 और उसके अंदर जो restrictions होंगी उसी पर based होंगी अब prelims 2019 के अंदर foreign portfolio investment पे investors पे कुछ इस टाइब से question directly पूछा था अब देखते हैं कि अगर in-depth question हम लोग frame करें तो किस टाइब से बन सकता है consider the following statement regarding FPI regulation 2.0 first statement these will replace the rest while SEBI regulations 2014 2014 की जो regulations है basically यह उसको replace करेगा second statement these changes are in line with the recommendations of the working group constituted by SEBI under the chairmanship of Ajay Tiyagi तो यह wrong statement है क्योंकि HR Khan जो है उनके अंडर यह working group बनाया गया था और उसकी recommendation पे यह changes लाए गए है तो आपको ध्यान रखना है कि इसको as an HR Khan committee का नाम भी दिया जा सकता है इस working group को तो वो आपको थोड़ा idea रखना पड़ेगा अब जो है यह UN की एक statement है कि 30% of earth का जो surface है land और ocean को मिला गए उसको protected area में convert करना पड़ेगा 2030 तक अगर हम ecosystem को sustain करना चाहते हैं तो तो इसके अंदर और information भी दी गई थी तो देखते हैं question कुछ इस type से बनेगा which of the following species have been declared extinct तो basically इसके अंदर यह जो है इन में से एक species के बारे में information थी कि वो extinct हो गई है अब इसके साथ तीन option दो option और डालके आप से कुछ इस type से question बनाया जा सकता है first passenger pigeon, second fresh water Chinese paddle fish, third bramble के melomy, तो अगर हम शंकर राइस follow कर रहे हैं अपनी preparation को लेके ecology cover करने के लिए उसके अंदर passenger pigeon mentioned है यह last year add किया गया था और fresh water Chinese paddle fish यह इस article के अंदर mention है कि कैसे यह भी extinct हो गया है तो A इसका correct answer है आपको इन तीनों का नाम ध्यान रखना है passenger pigeon, fresh water Chinese paddle fish और bramble के melomy तो यह basically Australian चूहा होता है, Australian mice होता है यह तो आपको इसके बारे में थोड़ा idea होना चाहिए कि यह Australia में मिलता था और वहाँ से extreme हो गया और fresh water Chinese paddle fish यह भी recently scientist ने declare किया है तो यह आपको पता होना चाहिए अब pelican paradise एट उपल लाट पाडू जो है bird century है उपला पाडू तो आपको पता होना चाहिए उपला पाडू bird century कहां पे located है अब इसके अंदर कुछ इस type से question UPSC पूछ सकता है जैसे prelims 2014 के अंदर match the following करके question आये था कि यह wildlife centuries tiger reserve और जिस state में यह located है उनके बीच में as a pair जो है आपसे question में पूछा गया था अब इसके अंदर अगर हमें question बनाना हो तो कुछ इस type से बनेगा consider the following statement नलपट्टू wildlife century आंद्रप्रदेश अन्नमलाई tiger reserve करनाटका उपलपाडू bird century आंद्रप्रदेश तो basically नलपट्टू bird century जो है यह भी आंद्रप्रदेश में है और पुलिकट लेक पे जो फ्लैमिंगो festival celebrate किया जाता है वो नलपट्टू bird century भी फ्लैमिंगो festival का एक साइट है हमने कल के लेक कल के वीडियो में यह कवर किया है और अन्नमलाई tiger reserve आपका तमिल नाडू में है वहां से stretch होके केरल तक जाता है तो करनाटका आपका रॉंग option हो जाता है और उपल पाडू bird century यह भी आपकी आंद्रा में located है तो one and three इसका correct answer हो जाता है अंद्रपरदेश bets big on zero budget natural farming अब zero budget natural farming के बारे में आपको थोड़ा idea होना चाहिए तो prelims 2018 के अंदर organic farming के उपर UPSC ने question पूछा था और यह in-depth question था detailed explanation इसके अंदर मांगा गया था अब अगर हम इसको देखें तो इसके अंदर कुछ इस टाइप से statement based question ऐसे UPSC बना सकता है consider the following statement regarding zero budget natural farming first statement it is the debt cycle for farmer तो यह correct है क्योंकि जब आप अपनी crop उगा रहे हो और उसी से ही input में use कर रहे हो अगली crop के लिए तो आपका जो खर्चा है वो कम हो जाएगा आपकी input cost कम हो जाती है इससे तो फार्मर को कम loan लेना पड़ता है कम ब्याज मनलब कम जो है लोगों से पैसे लेने पड़ते है तो उसकी debt cycle जो है वो इस हो जाती है जोड़ी second it helps in reducing the fertilizer subsidy तो यह भी करेक्ट है क्योंकि जब fertilizer का use कम हो जाएगा तो सरकार का जो पैसा fertilizer subsidy के पर खर्च होता है वो भी कम हो जाएगा third statement input cost might increase with the use of organic manure यह wrong हो जाती है क्योंकि जब हम organic manure यूज कर रहे तो आपकी input cost जो है वो बढ़े गे नहीं वो कम होगी तो यह statement आपकी गलत है बी इसका correct answer है हिंदू के इंदर अब आज headline थी की कैसे जो है SEO की meeting के इंदर इमरान खान को बुलाया जाएगा तो आपको पता होना जाएगी SEO के current members कौन से कौन से हैं इंडिया चाइना पाकिस्तान रश्या कजाकिस्तान किर्गिस्तान तजीकिस्तान उजबेकिस्तान तो current membership आपको पता होनी चाहिए इसके लावा SEO का जो headquarter है वो कहां पे located है प्लस इसके जो agencies जैसे regional anti-terrorist structure वो कहां पे located है वो bodies कौन सी कौन सी है observer status कौन से कंट्रीज के पास हैं अफगानिस्तान बेलरूस इरान मंगोलिया यह आपको थोड़ा idea होना चाहिए प्रिलिम्स 2019 के अंदर Asian infrastructure investment bank के उपर UPSC ने question पूछा था बेसिकली यह organization based question था और इसके अंदर जो options से जो statements ही वो काफी in-depth थी अब इसके अंदर number of जो nation इसके members हैं SEO के आप से उस number पर भी question पूछा जा सकता है और इंडिया का जो take है उस पर भी question पूछा जा सकता है कि इंडिया founding member था के नहीं था और यह भी पूछा जा सकता है कि Asia के बाहर के कितने countries इसके member हैं तो यह 2019 based question कुछ इस टाइप से UPSC बना सकता है अगर हम इसक इस लोकेटेड इन बीजिंग सेकिंड इंडिया और पाकिस्तान जॉइंड दे एस सुल मेंबर्स इन 2016 थर्ड तुर्कमेनिस्तान इस अलसो इट्स मेंबर तो हम मैंसे कई लोग शांगाय कोपरेशन ओर्गनाइजेशन का नाम सुनके इसका नाम तो शांगाय से शुरू हो है लेकिन इसका हेड़कोर्टर वो बीजिंग में लोकेटेड है तो फर्स आपका करेक्ट है सेकिंड इंडिया और पाकिस्तान को फुल मेंबर्शिप मिली थी वो 2017 में मिली थी तो आपको यह भी ध्यान रखना है और अगर हम ट्रेंड देखेंगे 2018-19 prelims का तो उसके अंद रश्या जो USSR के कंट्रीज जब USSR सेग्रीगेट हुआ था उसके बाद जो है तुर्कमेनिस्तान उन में से एक ऐसा है जो इसका मेंबर नहीं है तो हमें यह ध्यान रखना है इस चीज़ का Centralation countries में से तो उनली वान इसका correct answer है अब इंडिया की जो मेंबर शिर्ती वो 2017 में आई थी अब जो है State Energy Efficiency Index यह रिलीज किया गया आपको यह आईडिया होना चाहिए कि State Energy Efficiency Index 2019 जो रिलीज किया गया इसको develop कौन सी agency करती है और जो current जिन states ने perform किया है उसके बारे में भी आपको थोड़ा idea होना चाहिए और ये as it is Hindu newspaper में से उठा के डाला गया है तो prelims 2016 के अंदर Bureau of Energy Efficiency पे already UPSCA question पूछ चुका है और State Energy Efficiency Index का relation भी Bureau of Energy Efficiency से है तो इसलिए आपको थोड़ा idea रखना पड़ेगा इसके अंदर अगर हम statement based question कुछ ऐसे बना सकते है State Energy Efficiency Index is released by Niti Aiyog तो ये wrong है क्योंकि Bureau of Energy Efficiency BEE वो इस index को release करता है और हम इसमें confused हो सकते हैं क्योंकि Niti Aiyog काफी index आजकल release कर रहा है state की ranking को लेके second statement in their group तो ये जो है ये wrong है क्योंकि इन्होंने worst perform किया है तो आपको ये idea रहा है कि best performing states कौन से हैं और worst performing states कौन से हैं तो second statement आपकी wrong है first statement भी आपकी wrong है D इसका correct answer हो जाता है none of the above तो ये in-depth explanation है कि कैसे मनिपूर, धारकन, राजस्तान ये worst है और हर्याना, करनाटक और केरला ये best performing groups में आते हैं और इसके अलावा जो इसको release करने वाली agency है वो BEE है in alliance with energy efficiency economy ये जो alliance है ये agency है तो ये BEE के साथ मिलके इसको release करती है नीतिया योग का कुछ भी इसके साथ लेना देना नहीं है हिंदू review जो Friday review आता है उसके अंदर ये एक article है और हम में से काफी लोग Friday review नहीं पढ़ते हैं तो culture का content काफी मिल जाता है अब ये prelims 2019 का question है contemporary जो थे अकबर के कौन थे इस base पे question आप से पूछा गया था अगर हम कुछ question इसमें बनाए जो information उस article में थी वो थी थ्याग राज के उपर तो consider the following statement regarding the trinity of carnatic music तो आपको पता होना चाहिए कि three मूर्ती बोलते हैं three jewels of carnatic music बोलते हैं जिनको वो कौन कौन है तो first statement कह रहे हैं कि वो थ्याग राज मुथ्यू स्वामी दिक्षितर और स्वामी श्याम शास्त्री है तो ये statement आपकी correct है second statement they were contemporaries of emperor अकबर तो ये wrong है क्योंकि ये जो है ये 18th century में थे और अकबर उनसे पहले थे 16th तो ये आपको idea लेना है कि ये अकबर के contemporary नहीं थे तो only a जो है वो इसका correct answer हो जाता है ये detailed explanation है कि कैसे ये 18th century के थे और ये three jewels of carnatic music इनको बोला जाता है I hope ये information आपको help करेगी आपके prelims 2020 में Thank you